नमस्कार, studyiq ias पे आप सबका स्वागत है। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि सरकार जो जनरल इलेक्शंस होने वाले हैं 2024 से, उससे पहले ही Fastag टेक्नोलॉजी को रिप्लेस करके एक नई टेक्नोलॉजी लाना चाह रही है, जिसका नाम है gps toll collection technology. GPS technology के बेसिस पर, जियो पोजिशनिंग सैटेलाइट के बेसिस पर हम अब टोल कलेक्ट किया करेंगे। अभी तक क्या सिस्टम चल रहा है Fastag का, आप मेरे पीछे फोटो देख पा रहे हैं कि आपकी गाड़ी के ऊपर एक Fastag स्टिकर चिपका होता है। जब आप किसी भी टोल तक पहुंचते हो तो आर एफ आई डी टेक्नोलॉजी की मदद से आपका वो Fastag जो स्टिकर है वो स्कैन होता है और आपके अकाउंट से पैसे कट जाते हैं। Fastag is a reloadable tag, जिससे ऑटोमेटिक डिडक्शन टोल की हो जाती है, तो आपको अब कैश नहीं कैरी करना पड़ता। आर एफ आई डी टेक्नोलॉजी की फुल फॉर्म है रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्नोलॉजी, जो आपकी विंड स्क्रीन पे गाड़ी की चिपका होता है ना। अब आर एफ आई डी टेक्नोलॉजी कैसे काम करता है? वो रेडियो वेव्स का इस्तेमाल करता है। रेडियो वेव्स ट्रांसमिट होती हैं and which is used to read and capture information which is stored on a tag, fast tag जिसको हम कहते हैं। फास्ट जल्दी करने के लिए ये टेक्नोलॉजी यूज की जाती है। अब आपको ज़रूरी नहीं है बिल्कुल चिपक के Fastag को स्कैनर के पास चिपकाने, नहीं नहीं, थोड़ा फीट कुछ फीट की दूरी भी हो तब भी ये आसानी से स्कैन हो सकता है। ये करंट टेक्नोलॉजी अभी आपकी चल रही है। सो, आपको ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल सीधा सामने ही लाइन ऑफ साइट में ही होना चाहिए, थोड़ा आगे पीछे भी होगी गाड़ी तो Fastag स्कैनर आराम से आपको स्कैन कर लेगा और आपके अकाउंट से पैसे कट जाएंगे। टैग जो है वो 5 साल के लिए वैलिड होता है, 7 अलग-अलग कलर्स में आता है, जो कि 2016 के बाद से सरकार ने India में यूज़ करना और 2017 के बाद से India में कंपलसरी करना शुरू कर दिया था। बट अब इसको भी रिप्लेस करने का टाइम आ गया है। Although Fastag is very easy to use, payment बहुत आसानी से कर पाते हो आप, बहुत आसान है इसको यूज़ कर पाना। आ, कम फ्यूल वेस्ट होता है क्योंकि आप वहीं खड़े रहते थे, ट्रैफिक में खड़े रहते थे, टोल पे खड़े रहते थे, कैश कोई दे रहा है निकाल के, खुले नहीं है जी, तो टाइम लगता था, बहुत टाइम वेस्ट होता था। अब क्या है, सीधा स्कैन किया और गाड़ी आगे बढ़ गई। हालांकि ये सिचुएशन भी आज बिल्कुल विरुद्ध हो चुकी है। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं कि मैं भी टोल पर कुछ 10-10 मिनट खड़ा रह चुका हूं, टाइम वेस्ट हो चुका है क्योंकि टोल पर अभी भी काफ़ी ट्रैफिक लग रहा है। जितना पहले होता था उतना नहीं है, बट डेफिनेटली प्रॉब्लम अभी भी है, राइट। नेशनल और स्टेट हाईवेज पे Fastag चल तो रहा है बट प्रॉब्लम अभी भी है। अभी भी 5-10 मिनट ऑन एन एवरेज लोगों को खड़ा हो जाना पड़ता है कुछ इश्यूज की वजह से। कई बार क्या होता है, किसी का Fastag चल नहीं रहा होता, कई बार क्या होता है Fastag में पैसे नहीं होते, वो ब्लैक लिस्ट हो जाता है, तो फिर पार्टी को जो पर्सन है उसको आगे नहीं जाने दिया जाता। बहुत सारे इश्यूज होते हैं। इसके अलावा Fastag ने बहुत सारे बेनिफिट्स भी क्रिएट किए हैं। अब आप पेपर का यूज़ नहीं करना पड़ेगा, कैश और रसीद की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो पेपर का कम इस्तेमाल हो रहा है। एयर पोल्यूशन कम हो रहा है क्योंकि वही टोल पर बहुत ज़्यादा गाड़ी ऑन रहती थी, इंजन ऑन रहता था, पोल्यूशन होता था। सोशल बेनिफिट भी बहुत ज़्यादा है, किसी के पास बाई चांस कैश नहीं है तो उसको रोक देते थे। इकोनॉमिक बेनिफिट है ही, टोल प्लाजाज बहुत स्मूथली, बहुत आसानी से चल पाते हैं, ऑपरेट कर पाते हैं। आपको जितना स्टाफ पहले रखना पड़ता था उतना स्टाफ अब नहीं रखना पड़ता, ये खासियत है। बट बट एंड बट इसमें भी कुछ इश्यूज चल रहे हैं। मैंने जैसे आपको सबसे पहला एग्जाम्पल बताया कि एक बार आप Fastag ले लेते हो, एक बार Fastag शुरू कर देते हो तो आपके अकाउंट में हमेशा पैसे होने चाहिए, जो इंसान हर बार ध्यान नहीं रख पाता। दूसरी बात, एक पूरी सड़क है, यहाँ पे टोल लगा हुआ था, आपको यहाँ आपका गांव है, आपका घर है, आपको जाना था तो आप हाईवे से होकर अपने घर तक गए, पर आप पैसा दे रहे हो पूरी रोड ट्रैवल करने का। 200 किलोमीटर का मान लो पूरा एक रोड है, आपको सिर्फ 50 किलोमीटर जाना है, पर पैसे आप 200 किलोमीटर के हिसाब से दे रहे हो Fastag के हिसाब से। तो इसको चेंज करने के लिए GPS based toll collection system Bharat सरकार लाने का सोच रही है। NHAI, National Highway Authority of India, इसको यूज करेगा, जिससे आसानी से बिना गाड़ियों को रोके टोल की पेमेंट हम कर पाएंगे। It will capture the vehicle's registration plate. आपकी गाड़ी का जो रजिस्ट्रेशन पट्टी होती है, नंबर होता है, गाड़ी का जो नंबर है, उसको स्कैन किया जाएगा, उसकी फोटो ली जाएगी और आपके अकाउंट से पैसा काट लिया जाएगा। और जीपीएस टेक्नोलॉजी के बेसिस पर इसको वेरीफाई किया जा सकता है। जीपीएस क्या होता है? अरे ये वही टेक्नोलॉजी है जिसके बेसिस पर आपके Google Maps, Map My India devices चलते हैं। हालांकि भारत के पास खुद का एक ग्लोबल पोजिशनिंग सैटेलाइट का जीपीएस का ऑल्टरनेट है, नाविक उसका नाम है, बट नाविक में अभी भी कुछ ऑपरेशनल इश्यूज आ रहे हैं जिसको यूनिवर्सल अभी तक नहीं कर पाए हैं हम। तो जीपीएस टेक्नोलॉजी का हम यूज़ करेंगे ताकि अकाउंट से पैसा कट जाए, कितने किलोमीटर गाड़ी चली है हाईवे पर, इसका रिकॉर्ड मेंटेन किया जाए और उतना ही पैसा काटा जाए। अगर 200 किलोमीटर की रोड है, 50 किलोमीटर ही चले तो पैसा भी 1/4 ही कटना चाहिए। So every vehicle in this GPS based toll collection technology will need an onboard unit. गाड़ी के अंदर एक डिवाइस लगा होना चाहिए जो कि जीपीएस के साथ या India का जो नेटिव है नाविक के साथ, उसके साथ कनेक्टेड होगा। ये ऑन बोर्ड यूनिट आपके मोबाइल वॉलेट के साथ कनेक्टेड रहेगा, जिसमें से पैसा डिडक्ट होता जाएगा। ये इशू जो Fastag के साथ हम सामना कर रहे हैं उससे उसके प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएगा। जैसे सबसे पहली बात है कि कार्ड आपने विंड स्क्रीन पे चिपकाना होता है, जो कि चोरी हो सकता है या उसको उसको नो, कोई भी over a period of time बार बार इस्तेमाल करने की वजह से हम डैमेज भी कर सकते हैं, कई बार गुम सकता है, Fastag गिर गया, राइट, ग्लू उसकी एडहेसिव उसका उतना स्ट्रांग नहीं रहा। दूसरी बात, Fastag सिस्टम जो है, although it's very fast, but अभी भी गाड़ियों को रुकना पड़ता है, ये तो मैंने बता ही दिया था आपको। Vehicle must wait till the gate is open. अब गेट खुले रहेंगे, आपकी गाड़ी अपने आप सराटे से आगे निकलेगी और सैटेलाइट से अपने आप आपका टोल डिडक्ट हो जाएगा। तो वो रुकने की जो ज़रूरत पड़ रही थी वो भी नहीं पड़ेगी। It has been observed that sometimes the toll fee is deducted twice. एक बार की यात्रा में दो बार टोल कट जाता है, ऐसा होता है, मेरे साथ हुआ है। तो ये टेक्निकल ग्लिच की वजह से आपका पैसा डबल डबल कट जाता है, वो इशू भी नहीं होगा। हालांकि इसको बोला जा रहा है कि वो इशू नहीं होगा, we have to see the operational aspect. कोई भी टेक्नोलॉजी फुल प्रूफ नहीं होती है। Some card readers take long time to read and register. मैंने बताया काफ़ी बार स्कैन प्रॉपरली हो नहीं पाता और समय काफ़ी बर्बाद हो जाता है।
इसी वजह से वो वेट टाइम खत्म करने का जो पहले प्रॉमिस किया था सरकार ने कि Fastag वो वेट टाइम खत्म कर देगी, जो नहीं कर पाया तो वो gps toll collection system खत्म कर सकता है और टोल बूथ की संख्या इससे कम हो जाएगी। टोल जो कलेक्शन हो रहा है सरकार का वो बढ़ेगा, क्योंकि गाड़ियां जो इधर उधर से निकल जाती थी, अब जीपीएस टेक्नोलॉजी, जीपीएस से कहाँ बच के भागोगे, जीपीएस से कैसे छुप छुप पाओगे। तो GPS tolling satellite based navigation का इस्तेमाल करेगी, जहां पे गाड़ियों को रुकने की ज़रूरत नहीं है, जितना ट्रैवल किया उतना ही पैसा कटेगा। ये बेनिफिट्स आपको मैंने बताया। तो पेट्रोल कम वेस्ट होगा आपका, जो स्टॉपेज में वेस्ट हो जाता था, राइट, और सरकार जो गाड़ियाँ छुप जाती थी, बच जाती थी, उनको भी पकड़ पाएगी। तो this is how it works. GPS equipped vehicles create किए जाएंगे जिन पर जीपीएस टेक्नोलॉजी से लेस ऑनबोर्ड यूनिट लगाया जाएगा। माइक्रो कंट्रोल इंटीग्रेशन, जो नए लेटेस्ट जनरेशन वाले बेसिकली कंट्रोलर्स हैं जो गाड़ियों में गवर्नमेंट प्लान करने का सोच रही है, फिट करने का प्लान कर रही है, वो जीपीएस टेक्नोलॉजी से कनेक्टेड होंगे सैटेलाइट से, जिनसे डेटा बहुत आसानी से सरकार कैप्चर कर पाएगी, अथॉरिटीज कैप्चर कर पाएंगी और रेगुलरली मॉनिटर कर पाएंगी, जिससे क्या होगा कि टोल गेट के ऊपर आपको बार बार रुककर जो समय बर्बाद होता है वो नहीं होगा। तो फर्क एक बार अगर हम प्रॉपर टेबल में टेबुलर फॉर्म में देखें, क्योंकि एग्जाम के लिए जीएस पेपर थ्री के लिए रेलेवेंट है, ऑल्दो मैं रिपीट कर रहा हूं इसे क्योंकि एग्जाम के लिए रेलेवेंट है इसलिए रिपीट कर रहा हूं। टेक्नोलॉजी अगर देखेंगे, Fastag आरएफआईडी टेक्नोलॉजी पे आधारित है, GPS based toll collection system toll tracking deduction technology जो सैटेलाइट के बेसिस पर बनाई गई है उस पर आधारित है, जहां पर कॉन्टिन्यूसली आपके जीपीएस को ऑब्जर्व किया जाएगा। अब इसके चैलेंज भी हैं। सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि कई बार सोलर फ्लेयर आती है, सूरज की कई बार बहुत ज्यादा लपटें सोलर फ्लेयर्स के तौर पे आती है जो मैग्नेटिक फील्ड को डिस्टर्ब करती हैं सैटेलाइट्स के। उस टाइम पे हो सकता है गलत डेटा हो जाए, उस टाइम पे ज्यादा पैसा कट जाए या पैसा कटे ना, तो सरकार का रेवेन्यू लॉस होगा। दूसरी बात, कई सारे हैकर्स हैक कर सकते हैं, गाड़ी की इंफॉर्मेशन चुरा सकते हैं, आपके अकाउंट से पैसे चुरा सकते हैं। प्राइवेसी का एक कंसर्न है, सरकार की नजर रहेगी कहाँ जा रहे हो, कहाँ से आ रहे हो, तो ट्रैकिंग किया जा सकता है और इसमें भी ऑपरेशनल इशू आ सकते हैं। तीस एक और बड़ी प्रॉब्लम है, चौथी बड़ी प्रॉब्लम है कि जीपीएस टेक्नोलॉजी अमेरिकन टेक्नोलॉजी है, देसी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करने के बजाय हम एक विदेशी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं। Obviously it is not the right thing. Fastag भी अभी काफी सेफ रहता है, सिक्योर रहता है, और इसके जब से इसका पेनिट्रेशन हुआ है thousands of crore rupees has been collected by the government of India. तो Fastag टेक्नोलॉजी कोई अटर फेलियर नहीं है, बट हाँ जीपीएस टोलिंग टेक्नोलॉजी एक बहुत अच्छा सोल्यूशन हो सकता है अगर इन चैलेंजेस को हम दूर करने में सक्षम रहे। अगर एक बार आपने इन चैलेंजेस को दूर कर दिया तो डेफिनेटली Fastag से बेटर जीपीएस टोलिंग सिस्टम हो सकता है। अब एक और बात समझो, जो पुरानी गाड़ियां हैं जिनमें जीपीएस लगा ही नहीं है, जिनमें ऑनबोर्ड यूनिट लगाने की फैसिलिटी नहीं है, बारह तेरह साल पुरानी हो चुकी हैं, और उन गाड़ियों के अंदर आप कैसे टोल मॉनिटरिंग करोगे? वहां पे तो जी Fastag लगाना पड़ेगा या वहां तो कैश में पैसा लेना पड़ता है। ऑब्वियसली Fastag का यूज होगा, कैश में भी नहीं ले सकते। तो देर इज सर्टन इशू. पुरानी गाड़ियों का क्या जिनमें टेक्नोलॉजी फिलहाल नहीं है, इसी वजह से ये एक रिस्की सिचुएशन हो सकती है गवर्नमेंट जो gps toll collection system बना रही है। और एक और बात समझिए, जो इतने Fastag स्कैनर टोल बूथ पे लगाए हैं, इतना लाखों करोड़ रुपए खर्च कर दिया, उसका क्या? अब आप कह रहे हो कि फिजिकली टोल बूथ की, टोल प्लाजा की जरूरत नहीं है, हम जीपीएस से ट्रैक कर लेंगे। तो जो इतने हजारों करोड़ के ठेके सरकार ने निकाले, कॉन्ट्रैक्ट्स निकाले और पैसा खर्चा, जनता का पैसा खर्चा, आखिरकार उसकी वैल्यू क्या बची? इसी वजह से it is a risky situation. हम आशा करते हैं कि इससे टोल कलेक्शन और आसान हो और सरकार का रेवेन्यू डिफरेंशियल, मतलब जो रेवेन्यू में फ़र्क आएगा आफ्टर दिस, वो बहुत ज़्यादा बढ़े, साइबर सिक्योरिटी कंसर्न्स को दूर करें और अल्टीमेटली कंज्यूमर प्रोटेक्शन हो सके। जो ग्राहक है, जो कंज्यूमर है, उसके कन्वीनियंस और उसके सोल्यूशन को सोचकर हम इस टेक्नोलॉजी को जल्दी से जल्दी India में एनेबल करें। आशा करता हूं आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। If we are able to take care of the challenges which I just mentioned, we definitely can ensure that India becomes fast and quick when it comes to transportation. Thank you. आप मेरे साथ मेरे टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। मेरा टेलीग्राम ग्रुप है वसु कटारा स्टडी आई क्यू। वसु कटारा मेरा नाम है, इकोनॉमिक्स में पढ़ाता हूँ स्टडी आई क्यू में। यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो, यहाँ पे जुड़कर मुझसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम मेरा वसु डॉट कटारा के नाम से अवेलेबल है। और यूपीएससी के किसी भी कोर्स में जुड़ना है, VASU live admission discount code apply करिएगा, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट हमारे कोर्सेज पर।